हेलो फ्रेंड, कैसे हूँ आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में जो कि गंगा नदी के उद्गम स्थल कहाँ है, गंगा नदी कहाँ से निकलती है और कहाँ जाकर मिलती है, इसके बारे में पूरे डिटेल में पढ़ेंगे। और कौन से प्रयाग कहाँ पे कौन से नदी में जाकर मिलती है और कौन से प्रयाग बनता है, तो इसके बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि सबसे आसान तरीके से हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। और गंगा नदी से कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट, जो कि गंगा नदी का राष्ट्रीय दर्जा कब मिला था और कौन से देश से होकर गुजरती है, कौन-कौन से राज्य से होकर गुजरती है, तो इसके बारे में हम लोग पूरे डिटेल में पढ़ेंगे। तो आइए वीडियो को बिना विलंब किए हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आप देखिए, गंगा नदी जो कि गंगोत्री से निकलती है। कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है। और जैसे जैसे गंगोत्री आगे बढ़ती है भागीरथी नदी में परिवर्तन हो जाती है, ठीक है। यानी गंगा गंगोत्री नदी का नाम भागीरथी नदी हो जाता है, ठीक है। और यही भागीरथी नदी जैसे जैसे आगे बढ़ती है तो गंगा नदी का नाम पड़ता है। तो जैसे देखिए यहाँ पे मंदाकिनी नदी आती है और यहाँ पे भागीरथी नदी आती है और गंगा नदी का निर्माण होती है, ठीक है, जो कि गंगा नदी और अलकनंदा नदी जो कि देवप्रयाग में यह बनता है, ठीक है। इसका नाम क्या मिल जाता है? देवप्रयाग। तो शुरू से डिटेल में पूरे जानने का प्रयास करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे धौली गंगा, यहाँ पे कौन नदी है? धौली गंगा, जो कि यहाँ पे आ रही है, ठीक है, यहाँ पे आ रही है धौली गंगा। और धौली गंगा जैसे आती है अलकनंदा का रूप ले लेती है, ठीक है, अलकनंदा नदी। देखिए यहाँ पे बद्रीनाथ है, जो कि यह सब उत्तराखंड से निकलती ही हैं। तो देखिए बद्रीनाथ यहाँ से है, बद्रीनाथ यहाँ आ रही है। जैसे बद्रीनाथ आगे बढ़ती है तो यहाँ पे विष्णु गंगा नाम हो जाता है बद्रीनाथ का, ठीक है। देखिए धौली गंगा यहाँ आ रही है और यहाँ पे विष्णु गंगा आ रही है। जैसे ही विष्णु गंगा और धौली गंगा का संगम होता है तो यहाँ पे vishnuprayag बनता है। तो आपके जो कि याद करने में सबसे आसान तरीका, देखिए विष्णु से हो जाएगा vishnuprayag. जैसे ही धौली गंगा और विष्णु गंगा मिलती है तो यहाँ पे vishnuprayag बनता है, ठीक है। तो याद हो गया होगा, धौली गंगा और विष्णु गंगा मिलती है तो vishnuprayag का निर्माण करती है। जैसे देखिए जैसे जैसे आगे बढ़ती है अलकनंदा नदी हो जाती है। देखिए यहाँ पे नंदाकिनी नदी है, यहाँ से एक नदी आई हुई है जिसका नाम है नंदाकिनी नदी। नंदाकिनी नदी जैसे जैसे अलकनंदा में मिलती है तो उसका नाम हो जाता है nand prayag, ठीक है। तो नंद से, नंदाकिनी से आप याद रख सकते हैं nand prayag, ठीक है। तो ये भी याद करना बहुत इजी है। जैसे जैसे नंदाकिनी नदी अलकनंदा में मिलती है तो nand prayag का निर्माण करती है, ठीक है। यहाँ पे चलिए, और nand prayag के बाद आता है पिं-, पिंडारी नदी। पिंडारी नदी जैसे जैसे अलकनंदा में मिलती है, यहाँ से जैसे जैसे आगे बढ़ती है और अलकनंदा में मिलती है तो यहाँ पे karnaprayag हो जाता है। कौन से प्रयाग? karnaprayag. vishnuprayag, nand prayag, karnaprayag. Pindar नदी है और अलकनंदा नदी का जहाँ संगम होता है वहाँ पे karnaprayag बनता है। ठीक है, तो ये आप याद रख सकते हैं। ठीक है, आइए जैसे जैसे अलकनंदा नदी आगे बढ़ती है तो यहाँ से एक नदी निकली हुई आई हुई है जो कि केदारनाथ। ठीक है, केदारनाथ से नदी एक आई हुई है, उसका नाम है मंदाकिनी नदी। ठीक है, तो मंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी जैसे ही संगम करती है तो यहाँ से रुद्रप्रयाग बनता है। कौन से प्रयाग? रुद्रप्रयाग। मंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी जैसे जैसे मिलती है यहाँ कौन से प्रयाग बनते हैं? रुद्रप्रयाग। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए यही अलकनंदा नदी जैसे जैसे भागीरथी में आकर मिलती है तो यहाँ गंगा नदी का निर्माण करती है। ठीक है, तो इसका नाम क्या दिया जाता है? गंगा नदी। ठीक है, तो अलकनंदा नदी और गंगा नदी जहाँ पे संगम होता है तो इसको देवप्रयाग बोलते हैं। गंगा नदी नहीं बोल सकते हैं, भागीरथी नदी बोल सकते हैं। तो अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी जहाँ पे संगम करती है उसको देवप्रयाग बोलते हैं और यहीं पे गंगा नदी का निर्माण होता है। ठीक है दोस्तों, निर्माण कहें या नाम पड़ता है। और जैसे जैसे गंगा नदी आगे बढ़ती है, जो कि यहाँ पे देख रहे होंगे ऋषिकेश, यहाँ पे ऋषिकेश है जो कि अभी हाल फिलहाल में जो कि वहाँ पे, वहाँ पे जो कि प्रोजेक्ट चल रहा था, तो वहाँ पे बहुत अकाल, बहुत पानी बढ़ चुका था, तो वहाँ पे बहुत आदमी का क्षति भी हुआ था जो प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। तो यही ऋषि गंगा में प्रोजेक्ट चल रहा था। और ऋषि गंगा के आगे बढ़ेंगे तो हरिद्वार पड़ता है। ठीक है दोस्तों, तो ये सब आप देख रहे हैं, ये सब कहाँ पे है? ये सब उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ जैसे देखिए जैसे जैसे यह गंगा नदी आगे बढ़ती है तो कौन कौन से राज्य में गंगा नदी आगे बढ़ती है तो उत्तर प्रदेश में जाती है, बिहार में जाती है, उसके बाद झारखंड में, उसके बाद पश्चिम बंगाल में, उसके बंगाल में, उसके बाद जाकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे आइए हम समझने का प्रयास करेंगे कि गंगा नदी का क्या कौन कौन से राज्य में मिलती है, कौन कौन से देश में बहती है। देखिए तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो सबको ही जानता है कि गंगा ही है सबसे बड़ा नदी, लंबी नदी। और गंगा नदी को पवित्र नदी भी कहा जाता है, गंगा नदी को पवित्र नदी भी कहा जाता है। भले ही अभी पवित्र न हो लेकिन गंगा नदी को पवित्र नदी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए कुल लंबाई की बात करें तो पच्चीस सौ पच्चीस, कुल लंबाई गंगा नदी की कितना है? 2525, यानी 2525, ठीक है। चलिए, गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब मिला था? गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब मिला था? तो 2008 ईस्वी में गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा 2008 ईस्वी में मिल गया था, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। आगे देखिए, उद्गम, गंगा नदी को का जो है उद्गम कहाँ से होती है? जो कि गंगोत्री से होती है गंगा नदी का उत्तर उद्गम, ठीक है, यहीं से निकलती है गंगोत्री, गंगोत्री और आगे जाकर भागीरथी नदी हो जाता है। चलिए संगम, संगम की बात करें तो संगम जाकर बंगाल की खाड़ी में होता है, ठीक है, यहाँ पे आता है बंगाल की खाड़ी में मिल जाता है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी से। फैलाव की बात करें तो फैलाव जो कि दो देश, दो देश से वह गुजरती है गंगा नदी। कौन कौन से देश हैं? तो पहला भारत देश, भारत देश में कौन कौन से राज्य में गंगा नदी गुजरती है, और यहाँ पे देखेंगे बंगाल की खाड़ी, ठीक है, तो सॉरी बांग्लादेश, तो बांग्लादेश भारत में और बांग्लादेश में वह प्रभाव करती है, ठीक है। आइए नेक्स्ट है, भारत में पांच राज्यों के साथ गंगा नदी गुजरती है, तो कौन कौन से राज्य है? पहला उत्तराखंड, उत्तराखंड से वह निकलती ही है, तो प्रथम उत्तराखंड। दूसरा उत्तर प्रदेश, जो कि उत्तर प्रदेश में वहाँ पे सर्वाधिक दूरी करती है गंगा नदी तय, तो आपके ऑप्शन में दिए जाएंगे सबसे अधिक दूरी कहाँ पे करती है, कौन से राज्य में करती है गंगा नदी, तो उत्तर प्रदेश में करती है, ठीक है। उसके बाद बिहार आता है, उसके बाद झारखंड, तो झारखंड में सबसे कम दूरी तय करती है गंगा नदी। नेक्स्ट आता है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल जो कि पश्चिम बंगाल से होते हुए बांग्लादेश में जाती है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो सब्सक्राइब और लाइक और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। और जो कि घटना चक्र का पूर्वावलोकन जो कि प्राचीन भारत का इतिहास का लेक्चर नंबर दो दे दिया गया है, अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जा रहा है, वहाँ से देख सकते हैं। धीरे धीरे जो कि एंसेंट, मेडेवल और मॉडर्न कवर कर दिया जाएगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। धन्यवाद। Thank you, thank you so much watching this video.